सेवाई आज की समय में सबसे बड़ी संजिनी है कौरो वारा अच्रदे श्री देविंद्रबाई जी लोगो की सेवा करना इस मामारी के वक्त में एक सौबागी की बात है उनों मामारी के इस सेकेंद्रेश से आर्फिभेवित है और समाज में कुछ ऐसे फरिष्टे भी हैं जिने आप कोई भी नाम से पुकार सकते हैं जैसे एक नाम है जो करीब और जरुद मंद्र की सिवा करने का कोई भी मुका नहीं छूड़ते अक्सर जो बन सके वो कंते नजर आते हैं सबसे पहले मैं बताना चाहता हूं कि आज हमारे देश में जिस तरह की महामारी ने अपने प्यार पसारे हुए हैं आज पूरी भारत ही नहीं पूरी दुनिया इससे तरास्त है आपस से जूज रही है और सभी जो संस्थाएं हैं सभी जो समास सेवा जो कारी करते हैं तो सभी इसमें बढ़ चड़ के हाथ अपना सहभागीता दे रहे हैं एक दूसर की मदद कर रहे हैं लेकिन जो संस्थाएं जो लोग कुछ संकूज बस नहीं कर पा रहे हैं तो उनसे में गुजारिस करना चाहता हूँ कि वो भी अपना दिल बढ़ा करके हमारे जो लोग हैं मीडिया कर्मी लोग हैं हमारे जो पार्ट पर लोग रहते हैं उनके आज लोकडान के कारणा जिनको रोज कमाते रोज खाते हैं आज उनको बड़ी प्रोब्लम से जूज रहे हैं आज हम जब देखते हैं सड़कों पर देखते हैं आज उनको बड़ी प्रोवलम हो रही है तो मैं सबसे गुजारिस करना चाहूंगा कि सब लोग अपना दिल बड़ा करकर सभी लोग दूसरों की मदद करें सभी लोग अपना उन्हें सहीवग दें क्योंकि आज हम उनने हमार करें एक एक निमित बन सकते हैं उस से जबा कुछ नहीं कर सकते हैं और मैं कुछ करने तो मैंने का भाई हम कौन होते हैं करने वाले जो कुछ होता है देख लेते हैं तो थोड़ा बहुत हमारी तरफ से जो है तो आप लोग उसको हम बताने नहीं चाहते हैं कि क्या है क्या नहीं है वह आप लोग क्योंकि कहते हैं कि जब कुछ अच्छा कारी करो तो उसको बता के आराम से कर दीजिए तो गोही एक मैने पोसेस की है नेस्ट इसके अलावा हमारे देश में जो ऑक्सिजन की कमी आ रही है और बहुत सारी चीजों की कमी आ रही है उसके लिए आप क्या मैसेज देना चाहेंगे जो ओडियंस आपको देख रही है आज हम बड़े एक बड़ी त अच्छास में पहली बार ऐसी नौबात आई है कि आज लोग सास लेने के लिए मौताज हो चुके हैं आज पहले कोरोना की मार बेरोजगारी की मार और फिर सासों की मार इससे इतना लोगों का होसला जो है वो इतना टूड़ चुका है कि आज बहुत जितने लोग कोरोना मह हमारी से गिर्शत नहीं मैं अपनी जान गमा रहे हैं उससे कई अधिक अपनी जान सास से ऑक्सिजन की कमी के कारण और घवराहट के कारण तो मैं उससे ही कहना चाहता हूं कि मेरे प्यारे भाई बहन जो भी आप जो बीमारी से गिर्शत हैं उनको आप पहली बात आप डट प्रमात्मा उसका फल मुझे ना देकर मेरे भारत के प्रतेक कोरोना महमारी से जूज रहे जो भाई बहन एवंवान उनके परिजन को उनके खाते में दे दें मैं यही प्राथना करता हूँ लेकिन आप घबराएं नहीं आप चिंता ना करें आपके साथ पूरा देश खड़ा है मैं आपके साथ हूँ कोई दिक्यत की बात नहीं है थोड़ी समय की मुसीवत है आप निस्ष्ट ही इससे पार पाएंगे और इससे लिए उनके बारे में कहा जाया तो उनकी जो पृतिवा है उनका जो नीचर है वह जितना परतरी से मिलता जोलता नाइचर है उनका इतने सवप और हमेसा संत हिद है उनके बारे में और हमेसा हम हराष्च्ण अक्राष् convenience healthy बलाइद के लिए चठा करते हैं कि महरा cities की जनता को कैसे वो अपने सेवा काल के दौरान कैसे लाभान बित करवा सकें कैसे उनके द्वारा अच्छे कारे हो सकें कैसे ने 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 हो सकें वो हमेशा और उनसे मेरा पैसनली व्यक्ति दौर पर बहुत अच्छा रिस्ता है और जब भी उनको कुछ लगता है तो मैं उनसे करता हूं जिससे सामाज गती विदियों में थोड़ी लोगों को मदद मिलती है उनकी प्रोशान के लिए मदद मिलती है और हमेशा वो कुछ ना कुछ अच्छे कारे के लिए हमेशा प्रेणा देते रहते हैं अच्छे मास्ट का आया है लोग करते के मास्ट परने से तकलीव होती है लेकिन जैन धर्म की बात पर देखें अगर जैन धर्म के आदम उठाके देखें तो कहते हैं अनादी नेदन है जैन धर्म अब्सक्राण में जैन धर्म की जो सिद्धानत है वो पूरे के आज की दुनिया के हिसाब से आज के विग्ज्याने की सरा है आज मांगो नहीं करिए यह तमाम चीजह जो हो रही है है और और शबसे बड़ा जो सिद्धांत दिया है भगवाल महाँफीर ने वो कहा है एहिंसा का उसमें हिंसा का कोई स्थान नहीं है आहिंसा जीतना पालं करेंगा आज कौरोना महापूरा देश पूरी दुनिया के रही कहीं न कहीं कोरोना में हिंसा का बड़ा प्रियोग हुआ है तब जा कितने बड़े प्रमाने पर आज में वो पनप पाया है इसके लिए भगवान महाबीर ने जो पहले बनना चाहते हैं तो आपको इन रूल्सों को मनना पड़ेगा रात्री भोजन नी करें मासाहर का कम से मासाहर का त्याक करें और साका हर जीवन को अपनाए और चल कपड प्रपंच जो हम दुनिया भर को लगए में दूसरों को ठगने में लगे रते हैं इसे बचने का प्रयास करें महावीर ने जो पांच सिध्धान्त किये हैं सत अहिंसा अस्ते ब्रह्मचर्य आप परिग्रा का जो सिध्धान्त दिया है इससे हम कहीं न कहीं हमारे जीवन में समलित है महावीर कहते हैं करना चालता हूं कि आप हमारे भाई पुषकर्जी और सब मीडिया कर्मी है और यहां वह भारत के जतने भी जो भी अपने जान हतेली पर रहकर अपना कारे कर रहे हैं कबरे दे रहे हैं पलपल की खबर पूरे देश और दुनिया की खबर आपको टेलिविजन के माध्यम से सोशल मीडिया के माध्यम से दे रहे हैं वे उनका भेदा से बहुत बहुत आभारी हूं और भूत ही सम्मान के साथ उनसे बिनम्मिता के साथ निवेदन करना चाहता हूं कि आप हमारी समात के चोथे स्थम्भ हैं और चोथे स्थम्भ होने के नाते आपका एक कर्तब बोदायत बनता है कि आप सच्छी और अच्छी घटनाओं से प्रेरित खबरों को अधिक सधिक प्रिशारित करें भली से आपकी टियार भी थोड़ी बहुत काम आईगी पर आप मानिए जो आपको सुकून जो सांती जो पीस आपको मिलेगा को कहीं नहीं मिल सकता है हमारा जीवन बहुत छोटा है क्यों हम दुनिया के चल कपट प्रबंचों में परें क्या हासल होने वाला है किसलिए हम कर रहे हैं आप देखो ना जिनकी करोरों अर्मों की जाजा धरी क दरी रह गई और कोरोना की एक जटके में पता चला की साम के अच्छे भले हैं और सुबह उनको दुनिया से हमारी बीच से बता हो जाते हैं क्या रखा सब धरा ले गया ही पर तो बस हमारा बस भारत और सबसे इने विदन है कि अपने में जीएं दूसरों से चल कपट मत करे दूसरों की बुराई मत करें अपने में जीने का प्रयास करें और भगवान का जो भी आप जनी इसोर को मानते हैं अल्ला को मानते हैं भगवान को मानते हैं जिसको मानने वाले हों सभी अपने आराद करें प्रातना करें कि जो भारत में हमारी है वो जल्द से जल्द उससे मुंबई रफ्तार न्यूस की खबरे बसंद आने पर हमारे यूटूब चैनल को सब्क्राइब करें और लाइब करें प्रफ्तार को सब्क्राइब करें